नमस्कार जैहिन मैं हूं राना क्रिको पर आपका स्वागत है वेलकम ये वही चैनल है जो लाता है आपके पसंदीदा खेल क्रिकेट से जुड़ी हर किसम की वीडियो जो आपको आते हैं बहुत पसंद सही बोला ना बात तो सही है और आज भी एक कड़क वीडियो लेकर हम य जरू सबस्क्राइब करेंगा ठीक है 178 साल पहले 1844 में पहली बार इंटरनाशनल क्रिकेट मैच कहला गया था तब से लेकर अब तक क्रिकेट ने बहुत से बदलाव देखे जिसमें एक ओर में गेंद कितनी होगी से लेकर पूरे मैच में ओर कितने होंगे ये सब शामिल है लेकिन इस खेल में ICC ने कुछ बड़े बदलाव किये हैं जैसे बदलाव नमबर वान अब IPL जैसे ही इंटरनाशनल क्रिकेट में भी किसी भी बल्लेबास के कैच आउट होने पर अगली गेंद नए बल्लेबास कोई खेलनी होगी और रन भागने से इस पर फरक नहीं पड जब कोई बल्लेबास कैच आउट होता है तो नया बल्लेबास स्ट्राइक में आएगा बले बल्लेबास कैच लेने से पहले एक दूसरे को पार हो गए हो पहले ये नियम था कि कैच पकड़े जाने से पहले अगर बल्लेबास एक दूसरे को पार कर लेते थे तो दूसरे छो काने के लिए थूक का लार के यूस पर बैन लगा है कोरोना महामारी आने के बाद इसे सुरक्षा के मद्दे नजर लाया गया था लेकिन अब इसे स्थाई रूप से लागू कर दिया गया है बदलाव नमबर तीन अब विकेट गिरने के बाद नए बल्लेबास को टेस्ट और वन डे मैचों में दो मिनट के अंदर स्ट्राइक लेने के लिए तयार होना होगा जबकि टी ट्वेंटी में ये समय पहले की तरह 90 सेकेंड का ही रखा गया है पहले नए बल्लेबास को टेस्ट मैचों में तीन मिनट का समय मिलता था बदलाव नमबर चार अगर कोई बल्ले गेंदबास के हाँ से छूट जाती थी और पिच से काफी बाहर चली जाती थी तब बल्लेबास पिच से बाहर जाकर भी उसे खेलते थे अब पिच से बाहर जाने पर बल्लेबास को कोई रन नहीं मिलेगा बदलाव नमबर पांच गेंदबास के गेंद फेकने से ठीक पहले अगर फील्डर जान बूच कर कोई गलत हरकत करता है तो अमपायर उस गेंद को डेड़ बॉल देने के अलावा बैटिंग करने वाली टीम को पेनल्टी के रूप मे पांच रन गिफ्ट कर सकते हैं बदलाव नमबर 6 हाल ही में भारती महिला क्रिकेटर दीफ्टी शर्मा ने इंगलेंड की खिलाडी चार्ली डीन को मैंकड आउट किया जिससे खूब बवाल मचा ना गबराईगी ने ये रूल नहीं बदला है बस रूल का नाम ICC ने चेंज कर दिया है अब अगर कोई गेंद बदलाव नमबर 7 क्रिकेट का रूल बुक पहले ही क्रीस से बाहर आ जाता है तो गेंद बास थ्रो करके उसे रूल आउट कर सकता था लेकिन अब ये रूल हटा दिया गया है किसी बॉलर द्वारा अगर ऐसा किया गया तो उस गेंद को डेड बॉल करार दी दिया जाएगा अगला बदलाव टी ट्वेंटी क्रिकेट में धीमी ओवर गती पर जुर्माने का नया रूल आड किया गया है दोजार थेईस वर्ल कप के बाद इसे वन डे में भी लागू किया जाएगा इस रूल के मताबिक गिंदवाजी करने वाली टीम को निश्चित टाइम के अंदर अपना आखरी ओर शुरू करना होगा अगर तैस समय पर कोई टीम अपना आखरी ओर शुरू नहीं कर पाती तो उस समय सीमा के बाद जितने भी ओर होते हैं उसमें एक फिल्डर बाउंडरी से हटा कर तीस गच के दाइरे के अंदर रखना पड़ेगा इसे बल्ले बाजों क और विमन्स क्रिकेट दुनों में यूज होगा क्या आप जानते हैं कि हाइब्रिड पिचों का इस्तेमाल अब तक सिर्फ विमन्स T20 मैचेज में ही किया जा सकता था नहीं न इसले कहता हूं कि हमारे क्रिको चैनल को सब्सक्राइब करो और रोज के रोज क्रिकेट में अप पर जहिन